नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रीजनिंग के 5 अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों हम आपके लिए रीजनिंग पार्ट वाइज करा रहे हैं, मैथ पार्ट वाइज करा रहे हैं और पार्ट वाइज में दोस्तों हम उन प्रश्नों को शामिल करते हैं जो सेट पैटर्न के प्रश्न होते हैं, जो एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न होते हैं, जो बार बार आपके परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले आप Maths और रीजनिंग के सारे पार्टों को जरूर देख लीजिएगा ताकि आपके एग्जाम ओरिएंटेड दोस्तों क्वेश्चन यहां से सारे कवर हो जाए। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहला प्रश्न। देखिएगा दोस्तों, ये रहा आपका पहला प्रश्न और पहला प्रश्न दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। सिंपल तरीका दोस्तों बता रहा हूँ आपको सॉल्व करने के लिए। पहले एक बात और बता दूं दोस्तों ये रीजनिंग का पार्ट नंबर 146 है, ध्यान दीजिएगा। चलिए तो क्वेश्चन को पहले ध्यान से पढ़िएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, क्वेश्चन ये कह रहा है दोस्तों, दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। दोस्तों यहाँ पे एक श्रृंखला चल रहा है, यहाँ पे क्या है, प्रश्न चिन्ह है, ठीक है, यानी कि एक संख्या यहाँ पे गायब है दोस्तों, यहीं पे बताना है कौन सी संख्या आएगी। दोस्तों जब कभी भी आपके पेपर में ऐसे प्रश्न आएगा तो सबसे पहले आप क्या करेंगे दोस्तों, संख्याओं को ध्यान से देखेंगे। श्रृंखला से रिलेटेड क्वेश्चन कभी भी आएगा तो क्या करेंगे, संख्याओं को ध्यान से देखेंगे, यानी कि संख्याएं कैसे आगे चल रही है। कहने का मतलब ये है, देखिए 2 है, 2 के बाद 4 है, 4 के बाद 10, 10 के बाद 32, 32 के बाद प्रश्नवाचक चिन्ह, उसके बाद 652। तो देखिए दोस्तों अगर यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूं अच्छे चीज, एक चीज बात यहाँ पे देखिएगा, ये चीज आपको समझना है पहले कि 2 के बाद दोस्तों 4 हुआ, 4 के बाद 10 हुआ, 10 के बाद 32, 32 के बाद प्रश्नवाचक, उसके बाद 652। यानी संख्याओं में जब कभी भी दोस्तों गैप, जो अंतर है वो ज्यादा होगा तो आप क्या करेंगे, अंतर नहीं देखेंगे। ये नहीं कि आप घटाएंगे, 4 में से 2 जा 2, 10 में से 4 जा 6, ऐसे अंतर आपको क्या करना है, नहीं देखना है। आपको क्या करना है दोस्तों, गुणा के सेंस में सोचना है। गुणा के सेंस कहने का मतलब है 2 के दुना के 4, 4 दुना के 8, ऐसे आपको सोचना है। तो देखिए अब यहां पे आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, 2 के बाद 4 आया है तो क्या करेंगे दोस्तों, यहां पे समझने की कोशिश करिएगा। 2 के बाद 4 आया है ना, तो हम यहां पे आपको बता रहे हैं, देखिए 2 गुने 1 प्लस 2 करेंगे तो 2 एकम 2 और 2 में 2 जोड़ेंगे तो क्या होगा, 4 होगा। समझ रहे हैं। देखिए 4 के बाद 10 है ना, तो यहां पे क्या करेंगे दोस्तों, गुने 2 प्लस 2, 4 दुना के 8, 8 में दोस्तों 2 जोड़ेंगे तो क्या होगा, 10। समझ में आ रहा है ना। देखिए 10 के बाद दोस्तों 32 है, तो क्या यहां पे क्या करेंगे दोस्तों, गुने 3 प्लस 2, तो 10 तिहाई 30, 30 में दोस्तों 2 जोड़ेंगे तो क्या होगा, 32। समझ रहे हैं ना। पहले क्या किया दोस्तों, गुने 1 प्लस 2, आगे क्या किया, गुने 2 प्लस 2, आगे क्या दोस्तों, गुने 3 प्लस 2, आगे दोस्तों क्या होगा, गुने 4 प्लस 2। तो 32 चौक को दोस्तों क्या होता है, 128, और 128 में 2 जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या होगा, 130 होगा। ठीक है, अब आगे भी देख लीजिए, यहां से क्या होगा, 130 से आगे दोस्तों क्या होगा बताइएगा, गुने 5 प्लस 2 होगा, तो 130 पच्चे दोस्तों क्या होता है, देखिएगा 13 25 65, 650 में 2 जोड़ेंगे तो 652, तो देखिए 652 यहाँ पे दिया हुआ है, यानी प्रश्नवाचक चिन्ह पे क्या आएगा दोस्तों, 130 आएगा। तो देखिए 130 किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर दूसरे में आपका ऑप्शन नंबर दूसरा दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा। और एक बात और बता दूं दोस्तों, लास्ट में हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे, प्रश्न टेस्ट के तौर पे रहेगा, होमवर्क के तौर पे रहेगा, जिसका आंसर सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना है। सारे क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम ओरिएंटेड लिए हैं, इसलिए वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। और एक बात और, आप क्या करिए, वीडियो को पॉज करके स्टॉप करके दोस्तों अपने आप से भी सॉल्व करने की क्वेश्चन को प्रैक्टिस जरूर किया करिए दोस्तों। सॉल्व करने की कोशिश करेंगे ना तो आपकी क्या होगी दोस्तों, प्रैक्टिस होगी, और आप भी देखेंगे क्या आपको प्रश्न आ रहा है कि नहीं आ रहा है। नहीं आएगा तो उसके बाद से जब देखेंगे तो जिस टाइप के प्रश्न नहीं आएंगे उसके बाद देखेंगे तो क्या होगा दोस्तों, आप अच्छे तरह से समझ जाएंगे, पेपर में आएगा तो आप भूलेंगे नहीं वो मेथड, ठीक है। तो प्रैक्टिस भी जरूर किया करिए, वीडियो को पॉज करके अपने आप से भी कोशिश जरूर किया करिए सॉल्व करने का, और लास्ट में कमेंट करके भी बताइएगा कितने प्रश्न आप सही किए। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन पढ़िएगा। दूसरा क्वेश्चन इस टाइप के प्रश्न पहले भी कराया हूं, तो देखिए क्वेश्चन को पहले पढ़िए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये कह रहा है ए बी सी व, देखिएगा ए बी सी डी व ई दोस्त हैं, ए बी से छोटा है पर ई से लंबा है, सी सबसे लंबा है, डी बी से छोटा है पर ए से थोड़ा लंबा है, इनमें सबसे छोटा कौन है? तो दोस्तों इसमें जो आप लोग बनाते हैं ना बड़े छोटे का जो सिंबल बनाते हैं, ऐसे प्रश्न को सॉल्व करते हैं ना इससे, तो इसमें क्या होता है ज्यादा कंफ्यूजन होता है। मैं आपको बहुत आसान तरीका बता रहा हूं। देखिए इसका आसान तरीका क्या होता है दोस्तों, जो बड़ा होगा दोस्तों हम उसको ऊपर लिखेंगे, जो छोटा होगा उसको हम नीचे लिखेंगे, जो सबसे छोटा होगा उसको हम सबसे नीचे लिखेंगे, जो सबसे बड़ा होगा हम उसको सबसे ऊपर लिखेंगे। समझ रहे हैं ना? देखिए अभी यहाँ पे क्वेश्चन करा रहा हूं, बहुत आसान है, एक लाइन में आंसर आ जाता है। आप चाहें तो बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, ए बी से छोटा है, ए क्या है दोस्तों, बी से छोटा है, किससे छोटा है दोस्तों, बी से छोटा है, कौन, ए, ठीक है। कह रहा है पर ई से लंबा है, देखिएगा कह रहा है ए बी से छोटा है पर ई से लंबा है, यानी कि ई से लंबा है तो ई क्या होगा दोस्तों, नीचे हो जाएगा, ठीक है। अब आगे कह रहा है दोस्तों सी सबसे लंबा है, सी क्या है दोस्तों, सबसे लंबा है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, सी सबसे ऊपर होगा। क्लियर है, समझ में आ रहा है? चलिए कह रहा है डी बी से छोटा है, डी क्या है दोस्तों, बी से छोटा है पर ए से थोड़ा लंबा है, यानी क्या होगा, डी जब बी से दोस्तों छोटा है तो डी यहां पे हो जाएगा और ए से कह रहा है थोड़ा लंबा है तो ए के ऊपर होगा, यानी कि इस वाले लाइन में क्या होगा दोस्तों, यहां पे आ जाएगा आपका डी।
पूछ क्या रहा है दोस्तों, इनमें सबसे छोटा कौन है? सबसे छोटा कौन है बताइए? जो सबसे नीचे होगा वही तो सबसे छोटा होगा। सबसे नीचे कौन है दोस्तों? सबसे नीचे है ई। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? ई हो जाएगा। देखिए ई किस ऑप्शन में है, देखेंगे ऑप्शन नंबर दूसरे में। आपका ऑप्शन नंबर दूसरा दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। देखिए करना क्या है दोस्तों, जो बड़ा होगा उसको ऊपर लिखेंगे, जो छोटा होगा उसको नीचे लिखेंगे और तुरंत आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और एक बात और बता दूं दोस्तों, आपको क्वेश्चन अच्छे लगते हैं, समझ में आते हैं तो वीडियो को दोस्तों जरूर लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो। जो नए स्टूडेंट हो हमसे जरूर जुड़ जाएंगे दोस्तों। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जितनी भी दोस्तों मैं इंपॉर्टेंट वीडियो दूं उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले। ठीक है, तो आप लोग हमसे जरूर जुड़िए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया प्रश्न है और ऐसे प्रश्नों के लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है। देखिए प्रश्न को पहले ध्यान से पढ़िएगा दोस्तों। प्रश्न ये कह रहा है, एक बुजुर्ग की तरफ इशारा करते हुए कमल ने कहा उसका बेटा मेरे बेटे का चाचा है, उस बुजुर्ग का कमल के साथ क्या रिश्ता है। बुजुर्ग मतलब दोस्तों वृद्ध आदमी, बूढ़ा आदमी। ठीक है, यहाँ पे समझिएगा। अब यहाँ पे मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ऐसे दोस्तों प्रश्न आएगा तो सिंपल है, आप अपने से रिलेट करके, इसके लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है, तुरंत आंसर दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप अच्छे से समझिएगा। कह रहा है कि एक बुजुर्ग की तरफ इशारा करते हुए कमल ने कहा। मान लीजिए दोस्तों ये बुजुर्ग है और ये कमल है। ठीक है, कमल क्या बोल रहे हैं दोस्तों, उसका पिता, देखिए सॉरी उसका बेटा, किसका बेटा दोस्तों, बुजुर्ग का बेटा। बुजुर्ग का बेटा कहाँ होगा, यहाँ पे होगा। ठीक है, बुजुर्ग का बेटा बोल रहा है मेरे बेटे का चाचा है, यानी जो कमल का दोस्तों ये बेटा है इसका ये क्या है दोस्तों, चाचा है। यानी कि ये क्या है दोस्तों, ये जो बुजुर्ग का बेटा है ये कमल का क्या है, भाई है। ठीक है, पूछ क्या रहा है दोस्तों, उस बुजुर्ग का कमल के साथ क्या रिश्ता है, यानी ये जो बुजुर्ग है दोस्तों कमल का क्या लगेगा बताइए। ये कमल के दोस्तों क्या है, भाई के पिता है। जब कमल के भाई यानी आपके भाई का पिता कौन होगा, आपका भी तो पिता होगा। तो बताइए बुजुर्ग कमल का क्या लगेगा, ये पूछ रहा है। तो बताइए क्या लगेगा, पिता लगेगा। देखिए पिता किस ऑप्शन में, देखेंगे ऑप्शन नंबर सी में। आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो क्या दोस्तों इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है। इस टाइप के प्रश्नों को ऐसे ही सॉल्व किया जाता है और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ भी गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम अब चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इस टाइप के भी प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। ये प्रश्न भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए कैसे सॉल्व करना है, आसान तरीका, बहुत आसान तरीका बताऊंगा। देखिए दो तरह से ये प्रश्न सॉल्व होता है, एक ट्रिक से, एक ऐसे काउंट किया जाता है। दोनों तरीका यहां बता रहा हूं। प्रश्न को पहले पढ़िए। प्रश्न कह रहा है दी गई आकृति में कितने त्रिभुज हैं। क्या पूछ रहे हैं दोस्तों, त्रिभुज। त्रिभुज क्या होते हैं दोस्तों, तीन भुजाओं से घिरी हुई आकृति को त्रिभुज कहते हैं। देखिए एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, यानी इस टाइप से जो ट्रायंगल बनते हैं ना, त्रिभुज बनते हैं ना, उसे हम त्रिभुज बोलते हैं। तो इसमें काउंट करना है कितने त्रिभुज है। तो देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, आप ऐसे भी काउंट कर सकते हैं। 1 2 3, 3 हो गए, एक ये 4, एक 5, यानी एक एक फिगर से कितने बने हैं दोस्तों, 5 बने हैं। अब देखिए दो दो को मिला के देखिएगा, यहाँ पे समझिएगा, यहाँ पे देखिए पेन ऐसे चला रहे हैं, थोड़ा सा देखिएगा तिरछा चल रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम अगर दो को मिला लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक ये हो जाएगा, और यहाँ से भी देखिएगा, यहाँ से भी एक मिलेगा, ये वाला जो ये वाला आपका रेखा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा, ये वाला मिलके कितना हो जाएगा दोस्तों, 2 हो गया। और यहाँ पे भी दोनों त्रिभुज को नीचे से मिला लेंगे तो क्या हो जाएगा, 3 हो गया। दो दो को मिला के दोस्तों कितने हो जाएंगे, 3 हो जाएंगे। और 3 वाले को मिला के दोस्तों कितने होंगे, तो 1 2 3, ये वाला जो ऊपर बना है एक ही बना है ये वाला, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये वाला जो बना है, तो 3 त्रिभुज से मिलके कितने बने हैं दोस्तों, 1 बन रहा है। तो 5 3 8 1 9, तीनों को जोड़ेंगे तो कितना होगा, 9, यानी टोटल कितने त्रिभुज बने हैं इसमें, 9 बने हैं। इसका आंसर क्या होगा, 9 होगा। ये तो रहा दोस्तों बेसिक मेथड, इसे काउंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर इसी में बड़ा रहे तो काउंट करना थोड़ा सा ये दोस्तों पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए एक ट्रिक भी है दोस्तों, आपको पहले भी बताया हूं, फिर से बता रहा हूं। देखिए जब कभी भी दोस्तों ऐसे ट्रायंगल है तो ऐसे हो तो आप क्या करेंगे, काउंट कर सकते हैं 1 2 और एक बड़ा वाला जिसके अंदर बन रहा है 3। इसको ट्रिक से कैसे काउंट करेंगे, 1 + 2, दोनों को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 3 हो जाएगा। देखिए अब यहाँ पे और अच्छे तरीके से समझा रहा हूं, ये रहा आपका, यहाँ पे काउंट करिए, इसमें टोटल कितने त्रिभुज है, तो आप लिखेंगे 1 + 2 + 3, यानी 1 2 3 ऐसे लिख लेंगे और इन तीनों को जोड़ेंगे तो 3 2 5 5 1 6। समझ में आ रहा है कि नहीं, इसमें टोटल कितने त्रिभुज है, 6। इसी प्रकार से आप क्या करेंगे दोस्तों, यह ऊपर वाला है ना 1 2 3, आप इसको जोड़िए 1 + 2 + 3, ऊपर वाले में कितने बने दोस्तों, 3 2 5 1 6, और नीचे वाले में कितने बनेंगे 1 + 2। क्या करना है दोस्तों, 1 + 2, 1 2 है ना, तो 1 + 2 कर लेंगे। 1 + 2 क्या होगा, 3, 6 में 3 जोड़ेंगे तो दोस्तों क्या होगा, 9 होगा। टोटल कितने त्रिभुज बनेंगे दोस्तों, 9 बनेंगे। नीचे 3 बनेगा, पता है कि नहीं। देखिए यहां पे समझा भी दे रहा हूं, एक ये वाला त्रिभुज बन रहा है, एक आपका ये वाला त्रिभुज बन रहा है, और एक दोस्तों क्या होगा जिसके अंदर दोनों त्रिभुज बन रहे हैं, समझ रहे हैं ना, इस प्रकार से। यानी टोटल कितने त्रिभुज हो रहे हैं दोस्तों, 9 हो रहे हैं, तो इसका आंसर क्या होगा, 9। तो आप क्या करेंगे, ऐसे काउंट करेंगे 1 2 3, फिर 1 2, 3 2 5 1 6, 6 1 7 2 9, टोटल कितने त्रिभुज है, 9। आंसर हो जाएगा तुरंत, इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। और एक बात और बता दूं दोस्तों, अगर आप मैथ्स में कमजोर छात्र हैं तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि सेकंड वाले चैनल एग्जाम फिनिशर पे दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ और Chapter Wise पढ़ा रहा हूँ। एग्जाम फिनिशर का लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप यूट्यूब पर भी सर्च कर सकते हैं एग्जाम फिनिशर। उस चैनल पर जाकर दोस्तों आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि वहां पर मैं जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियो दूं उसकी आपको नोटिफिकेशन मिले, तो वहां से आप लोग जरूर जुड़ जाइए, वहां पे वीडियो देना दोस्तों मैं कंटिन्यू कर दिया हूं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया प्रश्न है। सिंपल तरीका बताऊंगा, पहले प्रश्न को ध्यान से पढ़िएगा। प्रश्न ये कह रहा है दोस्तों, दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या को चुनिए। देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ संबंधित संख्या, सिंपल भाषा में समझिए पहले 8 का संबंध दोस्तों जैसे 12 से है, उसी प्रकार से कह रहा है 6 का संबंध दोस्तों किससे होगा, इन चारों विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही होगा ये आपको बताना है। तो देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, ऐसे प्रश्न आए तो आप सिंपल क्या सोचेंगे दोस्तों, 8 को क्या किया है 12 हो गया, उसी प्रकार 6 को हम कुछ करके लाएंगे। तो अगर 8 में दोस्तों हम 4 जोड़ दे तो 12 हो जाएगा, तो वही संख्या क्या करेंगे इसके साथ भी करेंगे। तो 6 में दोस्तों 4 जोड़ेंगे तो क्या होगा 10, लेकिन देखिए 10 किसी ऑप्शन में है नहीं है, तो तब क्या करेंगे, तब हम कुछ दूसरा मेथड अप्लाई करेंगे। जब नहीं है तो दूसरा रूल लगाएंगे। तो दूसरा रूल क्या होगा देखिएगा, वीडियो को पॉज करके अपने आप से भी जरूर कोशिश करिएगा सॉल्व करने के लिए, ठीक है, और कमेंट करके बताइएगा क्या पांचवा प्रश्न आप सही किए कि नहीं। देखिए अब करना कैसे है मैं बता रहा हूं। यहाँ पे अगर मैं बोलूं दोस्तों इस 8 को आप क्या करिए 2 गुना कर दीजिए तो क्या होगा दोस्तों 16 होगा, और 2 गुना करके इसमें से 4 घटा लीजिए तो क्या होगा दोस्तों 12 होगा, 12 होगा ना। इस 6 के साथ भी वही करिए, 2 गुना कर दीजिए तो 6 गुना के दोस्तों क्या हो जाएगा 12, और 12 में से क्या करना है 4 घटा लेना है। 12 में से 4 घटाएंगे तो दोस्तों क्या होगा 8, प्रश्नवाचक चिन्ह पे क्या होगा 8। देखिए 8 किस ऑप्शन में, देखेंगे ऑप्शन नंबर पहले में, आपको ऑप्शन नंबर पहला दोस्तों क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, 8 का 2 गुना करिए 16, 16 में से 4 जा 12, 6 गुना के इसको 2 गुना करेंगे तो 12 होगा, 12 में से 4 घटाएंगे तो क्या होगा 8, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और एक बात और बता दूं दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमें Instagram पे फॉलो नहीं किया तो Instagram पे आप हमें जरूर फॉलो कीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, आप Instagram पे सर्च भी कर सकते हैं SSC maker. Facebook page से भी जुड़ जाइएगा दोस्तों। जो नए स्टूडेंट है टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर समय समय पर वीडियो भी प्रोवाइड करता हूं, सारे वीडियो की लिंक भी मिल जाएंगी। इन सब का लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, टेलीग्राम पे जाइएगा, SSC maker search करके जरूर ज्वाइन कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका होमवर्क का क्वेश्चन है, टेस्ट का क्वेश्चन है दोस्तों। ये आज का प्रश्न है, इसका आंसर सभी दोस्तों को कमेंट करके बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। जिन दोस्तों को नहीं पता है वो क्या करेंगे, रीजनिंग का पार्ट नंबर 145 देख लेंगे। पार्ट नंबर 145 का क्वेश्चन नंबर चौथा है। पार्ट नंबर 145 में दोस्तों इसको फुल डिटेल में मैं समझाऊं इस टाइप के प्रश्नों को कैसे बिना पेन उठाए सेकंडों में सॉल्व किया जाता है। पार्ट नंबर 145 दोस्तों आपको मिलेगा कहां से, इसका लिंक दोस्तों यहाँ ऊपर आई बटन पे दे दिया दोस्तों, आई बटन पे क्लिक करके आप डायरेक्ट पार्ट नंबर 145 देख सकते हैं। एक बात और बता दूं दोस्तों, जो नए स्टूडेंट है उनके लिए बता दूं दोस्तों, ये Pancham Publisher की बुक है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप दोस्तों रेलवे की एग्जाम देंगे, SSC की एग्जाम देंगे या अदर आप दोस्तों कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस ई बुक को आप लेंगे कहां से, इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं, उस लिंक पर क्लिक करके इस ई बुक को आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अगर आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या भी होती है तो दोस्तों ये Pancham Publisher का कस्टमर केयर नंबर है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। इस ई बुक को दोस्तों मैं खुद देखा हूँ, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो बार बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस ई बुक को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। और ये वीडियो दोस्तों आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको डेली सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।